अगर आप भी microwave का इस्तिमाल करते हो, आपके भी मन में ये खयाल जरूर आया होगा, कि यदि microwave में steel का बरतन रख दे तो क्या होगा? तो यह वीडियो आपके लिए है दोस्तों, microwave में हमारा खाना मैगन टोरन से गरम होता है, जिसमें से किरने निकलती है और हमारा खाना पारदशी किरनों से गरम होता है, इसलिए microwave में हमेशा कांच के या microwave सेफ बरतन का उपयोग होता है, जिससे पारदशी किरने आसानी से पार हो सकती है. किरने 해서 istele के बर्तन में पार नहीं होती है. आपको बता दें कि stainless. स्टील को कभी भी microwave में न डालें क्योंकि अगर आप ऐसा कुछ भी पकाने जा रहे हैं, जो कि microwave की जरूरत juicy पड़ेगी तो उसे steel के बर्तन में ना पकाए. कई बार हम आलस में σ्टील के बरतन को माइक्रोवेव में डाल देते हैं स्टील माइक्रोवेव में एक तरह से दर्पन की तरह काम करती है जो ओवन की प्रकाश तरंगों को रोक लेती है और स्पार्किंग आग पैदा करती है और यदि उपकरण तुरंत बंद नहीं किया जाता है, तो microwave फट भी सकता है, और microwave का magnetoran भी खराब हो सकता है, जो microwave में किरणों से खाने को गरम करता है और आपका 1000 रुपय का नुकसान हो सकता है, और एक बात का ध्यान जरूर रखे कि microwave के चलते समय कभी भी इस पर cover नहीं डा क्योंकि microwave heat होता है, cover को आग लगने का डर रहता है, वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों और रिष्टोदारों को वीडियो सेंड करे, और technical सचदेवा जी को follow और like करे.